नमस्कार, मैं सोनी, आप देख रहे हैं बोकारो की आवाज न्यूज, आए नजर डालते हैं आज की खबरों पर बोकारो जिले के सिटी पुलिस ने चेन छिंती के मामले के एक आरोपी को गिरफतार किया है, साथ ही उसके पास से चोरी की गई 6 ग्राम सोने की चेन के साथ एक काला रंग के बजाज पलसर मोटर साइक भी जप्त किया है इस संबंध में सिटी डिएसपी कुलदीप कुमार ने बताया कि 19 सितंबर को सेक्टर 3A के आवास संख्या 767 निवासी संतोष कुमार बरनवाल की पत्नी से आरोपी ने सोने के चैन छीन लिया था, इसके बाद पुलिस उसके गिरफतारी के लिए लगातार छापे मारी कर र के या विए AccessSanala जिए दो चेन छिए अरूपी है जो आरोपत्री आरूप पत्रीन हो यह जो जेड राया हूब पर चैन लिए लिए उन सभी का सत्यापन भी किया लिया हूँ सत्यापन के दौरान है कोCялा की अबताता जो परदा की कोछ अपरादी ऐसे हैं जो लगतार अपर वरतमान जो घटनाएं हो रही हैं उसमें वो संदीथ है और चेंचिंटाई कर रहे हैं और को सिसी टीवी देखा गया है जिसमें कि उनकी पारचान की गई है इस परकार से लगतार बीज सेटी थाना सेक्टर 4 थाना सेक सेक्टर 6 और अबला नगर्चेतर के और भी आने जो थानाएं हैं उन लोगों के मदद से चापामारी की जावी थी इसमें से एक सहाधत नामका अभिक्त गिरफतार किया गया है इसके पास एक चेंच भी रिकवर हुआ है और जो राटना में परिक्त मोटर साइकल है वो भी जिसमें की अलग अलग लोगों के दौरा तीन-चार तीन-चार करके उसमें अबराई है और वो अपना-पना टीम लेके निकलते हैं और वो यह मौकापाते हैं किसी अकेली महिला या दृद महिला है तो उनको टार्गेट करते हैं उससे चेंच चेंच अगर विडियो आई और आप जार्खंड की राजनीती और जार्खंड वासियों से सरोकार रखते हैं तो सब्सक्राइब बटन दबा कर चैनल को सब्सक्राइब करें उसी जगह एक घंठी है उस बटन को दबा देने से कुल सतीक और मारत खबर आपको मुफ्त में मिल जाएगा अगर आप लोग पत्रकारिता के क्षेत्र में हमारे नए प्रयोग में हमारा सहयोग करना चाहते हैं तो हमारा फोन पे नमबर 8235071962 धन्यवाद